सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। अगले आधे घंटे में आप, आपके पास होंगी तमाम अहम खबरें। मैं हूँ प्रीति सिंह। शुरुआत मुख्य समाचारों के साथ। लोकसभा से पारित विशेष आर्थिक जोन संशोधन विधेयक 2019 पर आज राज्यसभा में होगा विचार। ट्रस्टों को विशेष आर्थिक जोन में यूनिट्स लगाने की अनुमति देने का प्रावधान। जलवायु परिवर्तन से पैदा हालात और सरकार की ओर से उठाए गए कदमों पर सदन में ध्यानाकर्षण आज। होम्योपैथी केंद्रीय परिषद के पुनर्गठन की अवधि एक से बढ़ाकर दो साल करने के प्रस्ताव वाले विधेयक पर आज लोकसभा में होगा विचार। आधार कानून और अन्य विधियाँ संशोधन विधेयक 2019 भी सदन की कार्यसूची में शामिल। केंद्रीय शैक्षणिक संस्था शिक्षकों के काडर में आरक्षण विधेयक 2019 समेत तीन अहम बिल होंगे पेश। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने जापान के ओसाका पहुँचने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शानदार स्वागत। एजेंडे में शीर्ष पर आतंकवाद, महिला सशक्तिकरण और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे मुद्दे। सम्मेलन से इतर अमेरिका, रूस समेत दस देशों के प्रमुखों से मुलाकात का भी कार्यक्रम। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे से मुलाकात आज। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के जम्मू कश्मीर दौरे का आज दूसरा दिन। अमरनाथ यात्रा के लिए सुरक्षा एजेंसियों को सतर्क रहने और सभी एहतियाती कदम उठाने के दिए निर्देश। विकास कार्यों की भी समीक्षा। कहा, जम्मू कश्मीर में गरीब से गरीब व्यक्ति को मिले सभी क्षेत्रों में सुशासन का फायदा। और क्रिकेट विश्व कप में टीम इंडिया की वेस्टइंडीज से भिड़ंत आज। जीत का सिलसिला बरकरार रखने के इरादे से उतरेगी टीम इंडिया। बर्मिंघम में बाबर आजम के शतक की बदौलत पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को छह विकेट से दी मात। दोनों सदनों के एजेंडे में आज कई महत्वपूर्ण विधेयक शामिल हैं। राज्यसभा में आज विशेष आर्थिक जोन संशोधन विधेयक 2019 पर विचार होगा। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल इसे पारित करने का भी प्रस्ताव करेंगे। इस विधेयक में न्यासों को विशेष आर्थिक क्षेत्र में इकाई स्थापित करने की अनुमति प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। इस विधेयक के जरिए विशेष आर्थिक जोन अधिनियम 2005 का संशोधन किया जाना है। संसद की मंजूरी मिलने के बाद ये विधेयक संबंधित अध्यादेश का स्थान लेगा। इससे पहले कल लोकसभा में विशेष आर्थिक जोन संशोधन विधेयक 2019 पारित कर दिया गया।
के। देश में इन्वेस्टमेंट निवेश आए, देश की आर्थिक प्रगति डिले ना हो, और इसलिए स्टेटमेंट में भी लिखा गया है कि चूंकि हम इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर्स वगैरह इस देश में आए, निवेश आए, अलग अलग प्रकार के जो मॉडर्न इन्वेस्टमेंट के व्हीकल्स हैं वो भी इस देश में आ सकें, उसमें इस देश में कोई विलंब होने से किसी को लाभ नुकसान नहीं था। जैसे ही ध्यान में आया और सेबी ने एक नोटिफिकेशन निकाला जिसके तहत ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स को अलाउ किया कि वो भी इन्वेस्ट कर सके, तो सरकार को लगा कि ये अच्छा रहेगा कि देश में ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स के माध्यम से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स यानी जो फाइनेंस के क्षेत्र में इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर के रूप में काम करती हैं, उसमें भी ये अलाउ किया जाए।
राज्यसभा की बात करें तो आज समाजवादी पार्टी सांसद रेवती रमन सिंह जलवायु परिवर्तन से पैदा हालात को लेकर ध्यानाकर्षण लाएँगे। इस दौरान वो जलवायु परिवर्तन को लेकर सरकार की ओर से उठाए गए कदमों पर पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री का ध्यान दिलाएँगे। राज्यसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियम 180 में यह उपबंध है कि कोई सदस्य सभापति की पूर्व अनुमति से अविलंबनीय लोक महत्व के किसी विषय पर मंत्री का ध्यान दिला सकेगा और संक्षिप्त बयान दे सकेगा। संबंधित मंत्री को उस मामले में बयान देना होता है। वहीं लोकसभा में आज दो महत्वपूर्ण विधेयकों पर विचार होगा। आधार अधिनियम 2016 और भारतीय तार अधिनियम अठारह और धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 का और संशोधन करने वाले आधार और अन्य विधियाँ संशोधन विधेयक 2019 पर आज लोकसभा में विचार होगा। केंद्रीय संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद विधेयक को पारित करने का भी प्रस्ताव करेंगे। ये विधेयक 24 जून को लोकसभा में पेश किया गया था। संसद की मंजूरी मिलने के बाद ये विधेयक इस संबंध में सरकार की ओर से लाए गए अध्यादेश की जगह लेगा। इसके अलावा होम्योपैथी केंद्रीय परिषद के पुनर्गठन की अवधि एक साल से बढ़ाकर दो साल करने के प्रावधान वाले विधेयक पर भी आज लोकसभा में विचार होगा। आयुष मंत्री श्रीपद यसो नाइक विधेयक को पारित करने का भी प्रस्ताव करेंगे। विधेयक में होम्योपैथी केंद्रीय परिषद के पुनर्गठन की अवधि बढ़ाने का प्रस्ताव है ताकि संचालक मंडल बोर्ड ऑफ गवर्नेंस का कार्यकाल 17 मई 2019 से एक साल के लिए और बढ़ाया जा सके। संसद की मंजूरी के बाद ये विधेयक भी अध्यादेश की जगह लेगा। आयुष मंत्री श्रीपद यसो नाइक की ओर से स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन ने 21 जून को लोकसभा में यह विधेयक पेश किया था। इसके अलावा लोकसभा में आज तीन अहम विधेयक पेश किए जाएँगे। इनमें केंद्रीय शैक्षणिक संस्था शिक्षकों के काडर में आरक्षण विधेयक 2019 भी शामिल है।
भारतीय आयुर्विज्ञान परिषद संशोधन विधेयक 2019 और दंत चिकित्सक संशोधन विधेयक 2019 शामिल है। और हमारे संवाददाता कृति मिश्रा इस समय हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, उनका हम रुख करेंगे। कृति, आज के कामकाज के हिसाब से देखें तो जो लोकसभा से पारित विशेष आर्थिक जोन संशोधन विधेयक 2019 है, उस पर आज राज्यसभा में विचार होना है और ट्रस्टों को विशेष आर्थिक जोन में यूनिट्स लगाने की अनुमति देने का प्रावधान इसके जरिए होगा। साथ ही हम देख रहे हैं जलवायु परिवर्तन से पैदा हालात और इस पर सरकार ने क्या कदम उठाए हैं, इसको लेकर भी सदन में ध्यान आकर्षण है। तो आज का दिन कामकाज से लिहाज से राज्यसभा में किस तरह से अहम होने वाला है?
जी हाँ प्रीति, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो बिल कल लोकसभा से पारित हो गया है, आज वो राज्यसभा में आएगा। देखिए, सरकार लगातार कहती आई है कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बढ़ाने और एक्सपोर्ट्स बढ़ाने पर उसका फोकस है और कल सरकार ने सदन में ये भी जवाब दिया कि एसईजेड से 2014 में तकरीबन 12 लाख नौकरियाँ पैदा हुई थी और 2019 में 20 लाख, और जब ये ऑर्डिनेंस आया था उसके बाद ही छह अर्जियाँ सरकार के पास आ गई थी एसईजेड लगने के लिए। तो इस तरह से जो ट्रस्ट हैं या जो ऐसी एंटिटी हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा नोटिफाई हैं, वो अब एसईजेड में अपने यूनिट लगा सकेंगी और इससे रोजगार के और नए अवसर पैदा होंगे। वहीं दूसरा जो महत्वपूर्ण कामकाज सदन का है वो है कॉलिंग अटेंशन मोशन, यानी ध्यान आकर्षण मोशन। देखिए, क्लाइमेट चेंज अब पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है और अगर हम भारत की बात करें और ग्लोबली अगर बात करें तो देखिए, यूनाइटेड नेशंस की intergovernmental panel for climate change, उसने एक रिपोर्ट दी है कि जिस तरह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है उससे एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस होंगी, रेनफॉल बहुत इराटिक हो जाएंगे, साथ ही साथ बाढ़ और सूखे का जो खतरा है वो बहुत बढ़ जाएगा। देखिए, भारत सरकार ने भी कई सारे कदम उठाए हैं, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स प्रमोट करने की कोशिश कर रही है और साथ ही एक स्टडी कंडक्ट कर रही है एन एच हर्षवर्धन के उसमें कि किस तरह से क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट करेगा इंडिया को।
जी।
तो इसी को लेकर बेहद महत्वपूर्ण ये मुद्दा होगा सदन में, जहां संसद सांसद जानना चाहेंगे सरकार से कि क्लाइमेट चेंज से बचने के लिए आखिर क्या कदम उठाए जा रहे हैं।
हम्म।
तो बेहद महत्वपूर्ण दिन आज राज्यसभा में।
बिल्कुल बिल्कुल
जी प्रीति।
बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया कृति इस जानकारी को फिलहाल हम तक पहुंचाने के लिए आपका। वहीं राज्यसभा में कल राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया गया। इस पर सभी संशोधन प्रस्ताव सदन में गिर गए। चर्चा का जवाब देते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि इस बार का लोकसभा चुनाव बहुत खास था। कई दशकों के बाद दोबारा पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनना समझदार मतदाता की निशानी है। उन्होंने कहा कि चुनाव प्रक्रिया और जनादेश में सवाल उठाना लोकतंत्र और मतदाताओं का अपमान है। प्रधानमंत्री ने चुनाव सुधारों को सतत प्रक्रिया करार दिया। उन्होंने कहा कि एक देश एक चुनाव समय की मांग है।
चुनाव के रिफॉर्म्स की भी काफी बातें हुई हैं। हम बावन से लेकर के आज तक लगातार चुनाव में रिफॉर्म होते ही रहे और होते रहने चाहिए।
और मैं मानता हूं इसकी चर्चा भी लगातार होती रहनी चाहिए, उसके अंदर खुले मन से चर्चा होनी चाहिए, बंधे मन से होने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन आउटराइट ये कह देना कि एक देश एक चुनाव के हम पक्ष में नहीं है, अरे चर्चा तो करो भाई। इलेक्शन के रिफॉर्म्स अनिवार्य है, कर होने रहने चाहिए, लेकिन हम ये मान के चलें। अच्छा, हमारे देश में पहले एक देश एक चुनाव होता था जी, ये बाद में गड़बड़ होने के बाद डिरेल हुआ है और उसका सबसे अधिक बेनिफिट आप लोगों को मिला है। और आप आज उस विरोध, कुछ लोग ऐसे तर्क देते हैं जिस तर्क में कोई दम नहीं। कहते हैं मतदाता ये कैसे निर्णय करेगा। अभी उड़ीसा सबसे बड़ा उदाहरण है। लोकसभा के लिए एक मतदान किया, विधानसभा के लिए दूसरा मतदान किया। इसका मतलब हमारे मतदाताओं को एक ही समय विवेक बुद्धि का पूरा है। जहां जहां लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ हुए हैं, उस सब जगह पर प्रादेशिक पक्ष जीते हैं। देख लीजिए इतिहास पूरा।
और अब बजट से जुड़ी खास कवरेज की बात करते हैं। तेजी से बढ़ रहा ई कॉमर्स का बाजार साल 2021 तक चौरासी बिलियन डॉलर्स का हो जाएगा। इस सेक्टर में विकास से रोजगार और निर्यात को बढ़ावा तो मिलेगा ही, साथ ही ग्राहकों को बेहतर सामान और सेवाएं भी मिलेंगी। आइए देखते हैं कि आने वाले बजट से ई कॉमर्स क्या उम्मीदें लगाए बैठा है।
भारतीय ई कॉमर्स का बाजार दिन प्रतिदिन तेजी से विकास के रास्ते पर बढ़ रहा है। अगर भारतीय ई कॉमर्स बाजार के विकास की तेजी कायम रहती है तो साल 2034 तक ये अमेरिका को भी पीछे छोड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बाजार बन जाएगा। इस अप्रत्याशित विकास के पीछे कारण है इंटरनेट और स्मार्टफोन का दूर दराज के इलाकों तक पहुंचना। साल 2017 में भारतीय ई कॉमर्स के बाजार में 21 नए निजी और वेंचर कैपिटलिस्ट आए, जिन्होंने 2.1 बिलियन डॉलर्स का निवेश किया, जबकि 2018 में 1120 मिलियन डॉलर्स के 40 नए समझौते हुए। इस सेक्टर ने कम समय में ही काफी विकास किया है। अब इसकी मांग है कि तेज विकास दर को बनाए रखने के लिए बजट में इसके मुताबिक टैक्स नीतियों का ऐलान किया जाए।
What is the biggest asset of an e-commerce company or e-commerce companies? It's the employees, people. Now, how do you get good talent, you know, and retain them? And for that, what we use is ESOPs. Now, ESOPs have a major flaw that they get taxed, employees get taxed when it's vested with them. But they sh- it should be taxed when they sell it, when they get the money, when the transaction takes place. So that is something that needs to be addressed.
2014 में मोदी सरकार के आने के बाद से digital India, make in India, startup India, skill India और इनोवेशन फंड जैसी योजनाओं की घोषणा की गई। ई कॉमर्स सेक्टर चाहता है कि सरकार डिजिटलाइजेशन और डिजिटल लेन देन को और प्रोत्साहन दे।
E-commerce, any company that starts, we have losses initially a few years. You got to carry forward them and take advantage. But, you know, so they need to look at it whether this carry forward losses are there and shareholding pattern has changed because of capital infusion or tax planning. So they need to look at this and try and fix that.
फरवरी 2019 में सरकार ने राष्ट्रीय ई कॉमर्स नीति का मसौदा पेश किया। ई कॉमर्स में सीधे विदेशी निवेश के लिए भी सरकार ने ऐसी नीति अपनाई है जिससे सभी को समान अवसर मिल सके। लेकिन इस सेक्टर का विकास भी तभी सुनिश्चित किया जा सकता है जब देश की आर्थिक स्थिति मजबूत हो और ग्राहक के हाथ में पैसा हो। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
और अब प्रधानमंत्री के जापान दौरे से जुड़ी खबर। और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जापान के ओसाका पहुँच गए हैं। ओसाका एयरपोर्ट में उनका गर्मजोशी के साथ स्वागत किया गया। इसके बाद एयरपोर्ट से वो होटल पहुँचे, जहाँ बड़ी तादाद में भारतीय समुदाय के लोग मौजूद थे। एयरपोर्ट से होटल पहुँचने पर बड़ी तादाद में भारतीय समुदाय के लोगों ने उनका स्वागत किया। इस दौरान भारतीय समुदाय के लोगों ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शानदार स्वागत किया है। वहीं जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए रवाना होने से पहले प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके कहा कि वो वैश्विक नेताओं के साथ दुनिया के सामने मौजूद प्रमुख चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा करने के लिए उत्सुक हैं। महिला सशक्तिकरण, कृत्रिम बुद्धिमत्ता और आतंकवाद जैसी चुनौतियों के समाधान के लिए आम प्रयास जैसे मुद्दे उनके एजेंडे में शीर्ष पर होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वो जी ट्वेंटी में शिखर सम्मेलन में बहुपक्षवाद में सुधार के लिए भारत के मजबूत समर्थन पर जोर देंगे, जो नियम आधारित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री आज जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे के साथ भी मुलाकात करेंगे। जापान के ओसाका में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आतंकवाद, महिला सशक्तिकरण और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समेत कई प्रमुख वैश्विक चुनौतियों पर चर्चा करेंगे। सम्मेलन से इतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अमेरिका, रूस समेत दस देशों के प्रमुखों से भी मुलाकात का कार्यक्रम है।
जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत की मजबूत अर्थव्यवस्था को दुनिया के सबसे खुले पारदर्शी बाजार के रूप में रखेंगे। वो सम्मेलन में बदलते वक्त की जरूरत के हिसाब से डब्ल्यूटीओ जैसे बहुपक्षीय व्यापार संगठनों में सुधार पर जोर देंगे। प्रधानमंत्री सम्मेलन में शामिल नेताओं से कहेंगे कि विकासशील और छोटे देशों को विश्व बाजार में बढ़ाने का अवसर देना होगा। इसके बिना वैश्विक आर्थिक विकास मुमकिन नहीं है।
India is one of the most open economies of the world today. We get almost without barriers FDI into several sectors. So now India is right to demand that India should also get a reciprocal treatment from other countries of the world. So while we opened the borders, we are not fully benefited from it. And it's a time when India's economy, which is now more than $2.8 trillion, it's poised to grow. We obviously need to work with others. And India is not only speaking for our own interest, but we are also speaking for so many other countries, 54 countries in Africa, other countries in Latin America, smaller countries in Asia, that open trade is the only way they can benefit.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया की सबसे बड़ी 20 अर्थव्यवस्था वाले देशों से जलवायु परिवर्तन के खिलाफ ठोस प्रयास करने पर जोर देंगे। साथ ही भारत जैसी उभरती अर्थव्यवस्थाओं के लिए ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए रियायत की मांग भी करेंगे।
India being, thanks to our Prime Minister's leadership, being the pioneer and a founder, the co-founder of International Solar Alliance. And International Solar Alliance, along with France, which was set up in Delhi, is going to result into huge use of solar energy globally, which in turn will bring down the prices for solar energy, because we have seen in case of mobile phones, when now there are almost 6 billion people using mobile phones, obviously the prices have crashed. So when solar energy will be used on that scale, it will be flat. So, so energy is an issue. If you change the energy mix, which will impact environment.
वैश्विक आर्थिक अस्थिरता के लिए जिम्मेदार बाजार की गड़बड़ी, काला धन और आतंकवाद जैसे बड़े मुद्दों को लेकर भी प्रधानमंत्री सावधान करेंगे, जो चौदहवें जी ट्वेंटी सम्मेलन के विषय से जुड़े हैं।
ओसाका में जी ट्वेंटी सम्मेलन ऐसे समय में हो रहा है जब फाइव जी टेक्नोलॉजी दरवाजे पर दस्तक दे रही है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर पूरी दुनिया में आपाधापी मच गया है और ऐसे में कहीं आम आदमी पीछे न छूट जाए, यही चिंता है और इसीलिए जी ट्वेंटी का थीम रखा गया है मानव केंद्रित विकास।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ट्वेंटी सम्मेलन से इतर करीब 10 देशों के प्रमुखों से द्विपक्षीय मुलाकात करेंगे। इसमें अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और जापान के प्रधानमंत्री शामिल हैं। इसके अलावा जापान अमेरिका इंडिया सम्मेलन में भी तीनों देशों के नेता मिलेंगे। इस बार जी ट्वेंटी जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे की अध्यक्षता में 28 और 29 जून को ओसाका में होगा, जिसके आखिर में एक घोषणा पत्र जारी होने की उम्मीद है।
जी ट्वेंटी सम्मेलन के वक्त कई ऐसी मुलाकातें होंगी जो आगे आने वाली दुनिया का भविष्य तय होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिक्स की बैठक में भी भाग लेंगे और उसके बाद फ्रांस में होने वाले जी सेवन समिट में भी उन्हें हिस्सा लेना है, जो अगस्त में होगा। मतलब यह कि जिस तरीके से दुनिया तेजी से बदल रही है, वैसे में बहुआयामी प्रयास भी चल रहे हैं ताकि दुनिया की आर्थिक स्थिति को और दुनिया में रोजगार और शांति को स्थापित किया जाए। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन प्रशांत कर्माकर के साथ जापान के ओसाका से मैं अखिलेश सुमन।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जापान के ओसाका में भारतीय समुदाय से भी मुलाकात करेंगे। प्रधानमंत्री से मुलाकात को लेकर जापान में रह रहे भारतीयों में खासा उत्साह है। हमारे संवाददाता अखिलेश सुमन ने उनसे बात की।
भारत के कई हिस्सों के लोग हैं जो ओसाका में रह रहे हैं और ओसाका ही नहीं जापान के कई हिस्सों में रहते हैं। उनमें से कई लोग कई जगहों से आए हैं। आप कहाँ से आए भाई साहब?
हम टोक्यो से आ रहे हैं प्राइम प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से मिलने आए हैं अभी।
और टोक्यो से मतलब दो घंटे से ज़्यादा आपने यात्रा की।
शिंकानसेन से दो घंटा रात भर बस में बैठ के सुबह सुबह मोदी जी को मिलने में आए अभी। अभी।
अच्छा अच्छा, क्या चाहते हैं आप?
हम नरेंद्र मोदी से यही चाहते हैं कि वो जापान की टेक्नोलॉजी इंडिया में इम्प्लीमेंट करें और हम बेसिकली बिहार से हैं तो वहाँ जो प्रॉब्लम है उनका वो सॉल्यूशन जल्द से जल्द ढूंढें।
मैं उत्तराखंड से हूँ और मैं मोदी जी से ये चाहती हूँ कि वुमेन सिक्योरिटी पे ज़्यादा ध्यान दें।
अच्छा, क्या सिक्योरिटी? आप क्या चाहती है?
अ, मैं कानपुर से हूँ और मैं चाहती हूँ कि अ, मेरे अ, देश में भारत में अ, जो रिसर्चर बाहर रिसर्च करते हैं दूसरे देशों के लिए वो इंडिया में जाके वो काम कर सकते हैं और देश के डेवलपमेंट में अ, बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं।
आप कहाँ से हैं?
तो हमें अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में दीजिए और हम अ, बहुत आतुर हैं इस सबको अ, नई टेक्नोलॉजी डेवलप।
ओ, इनको अपॉर्चुनिटी इंडिया में दिया जाए ताकि इन्हें काम करने के लिए, रिसर्च करने के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़े। आप?
यहाँ ओसाका में रहता हूँ जी।
अच्छा, आपका क्या बिजनेस है?
बिजनेस रेस्टोरेंट है यहाँ पे।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम जगदम्बा प्रसाद रतूड़ी।
तो मोदी जी के आने से कुछ आप लोगों को फर्क पड़ता है जीवन में?
फर्क यह है कि खुशी है मोदी जी का। आज तक हमें जो है भविष्य में इतने लंबे समय से यहाँ पे कोई ऐसी जानकारी नहीं मिलती, लेकिन मोदी जी एक प्रभावशाली हैं और जनता अटैक हो जाती है कि जो सब जो है मतलब एक मिलने की आशंका होती है। पहले जैसे ऐसा होता था कि चलो यार क्या जाना है क्या जाना है, कई चीज़ें होती है।
तो लोगों को इच्छा ये है कि जिस तरह से जापान विकसित हुआ है उसका कुछ लाभ भारत भी उठाए ताकि जापान जैसे विकास के पैमाने पे भारत भी आगे बढ़े। निश्चित तौर पे जब सुबह सुबह लोग आए हैं, जापान के कई हिस्सों से लोग चल कर आए हैं, कोई तेज़ गाड़ी बुलेट ट्रेन से आया है तो कोई बस से भी बैठकर रात भर यात्रा करके आया है। तो निश्चित तौर पे जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जापान आए हैं, ओसाका में आए हैं, तो यहाँ के लोगों की इच्छा है कि वे दुनिया के नेताओं से बात करें, जापान के नेताओं से भी बात करें और इस तरह से तकनीक जापान में जो तकनीक विकसित हुई है उस तरह की तकनीक भारत में भी विकसित हो ताकि लोगों को नौकरी के लिए, तकनीक के लिए अन्य जगह जाने की जरूरत नहीं पड़े। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन प्रशांता कर्माकर के साथ जापान के ओसाका से मैं अखिलेश सुमन।
और कुछ और खबरों का रुख करें तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के जम्मू कश्मीर दौरे का आज दूसरा दिन है। इससे पहले कल उन्होंने राज्यपाल सत्यपाल मलिक और सुरक्षा अधिकारियों के साथ एक उच्च स्तरीय बैठक की। गृहमंत्री ने सेना और दूसरे सुरक्षा एजेंसियों और प्रशासन के साथ उच्च स्तरीय बैठक करके राज्य की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। साथ ही अमरनाथ यात्रा की सुरक्षा के बारे में भी चर्चा की। आगामी अमरनाथ यात्रा के लिए सुरक्षा इंतजाम को लेकर उन्होंने तीर्थयात्रियों के लिए मानक संचालन प्रक्रिया को कड़ाई से लागू करने का निर्देश दिया।
He directed all security agencies to be fully alert and take all preventive measures to secure violence-free yatra. There should be no laxity, strict enforcement of the standard operating procedures should be followed. Senior officers to personally supervise the arrangements. Forces should ensure optimum use of the latest technologies and the gadgets, not only for the security of the yatra, but also to facilitate the movement of the devotees and the tourists.
इससे पहले गृहमंत्री अमित शाह ने पहले दिन श्रीनगर में राज्यपाल सत्यपाल मलिक की अगुवाई में बुलाई गई उच्च अधिकारियों की बैठक में प्रदेश में चल रहे विकास कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने जम्मू कश्मीर में विकास के परिदृश्य की भी समीक्षा की और राज्य के विकास में तेजी लाने, बुनियादी ढांचे के निर्माण, सुशासन, सभी समुदायों के लिए विकास और युवाओं के लिए रोजगार सृजन योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करने को कहा। अमित शाह ने राज्य सरकार से यह सुनिश्चित करने को कहा कि जम्मू कश्मीर में गरीब से गरीब व्यक्ति को सभी क्षेत्रों में सुशासन का लाभ मिले।
The newly established Anti-Corruption Bureau should investigate cases of rampant corruption by the high and mighty and fast-track investigations on priority. The Home Minister also mentioned that the state officers should be fully sensitive towards the balanced development of all the three regions of Jammu and Kashmir, that is Jammu, Kashmir and Ladakh.
उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने आज केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर को अपने चैम्बर में बुलाया। सभापति ने उन्हें सुझाव दिया कि पर्यावरण मंत्रालय को पोलावरम बहुउद्देशीय परियोजना पर अन्य दो साल के लिए स्टॉप वर्क ऑर्डर का पालन करने पर विचार करना चाहिए।
The Polavaram project is very important for people of Andhra Pradesh because it will irrigate nearly 3 lakh hectares of land. It will produce 960 megawatt of power and also provide drinking water to 540 villages.
Rajya Sabha के सभापति एम वेंकैया नायडू ने तीन सांसदों को देश की महत्वपूर्ण संस्थाओं का सदस्य मनोनीत किया है। इसमें वरिष्ठ सांसद अभिषेक मनु सिंघवी को Indian Council of World Affairs और सांसद राकेश सिन्हा को भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद आईसीसीआर की सामान्य सभा का सदस्य मनोनीत किया है। सभापति ने सांसद स्वप्न दास गुप्ता को Institute of Constitutional and Parliamentary Studies यानी आईसीपीएस का सदस्य मनोनीत किया है। ये तीनों राष्ट्रीय महत्व की अहम संस्थाएं हैं। इनका मनोनयन 25 जून की तारीख से किया गया है। कुछ अहम अंतर्राष्ट्रीय खबरों की बात करें तो अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने कल इंडिया पॉलिसी प्रोग्राम को संबोधित किया। उन्होंने भारत और अमेरिका के बेहतर संबंधों का जिक्र करते हुए कहा कि दोनों देशों के बीच कई और क्षेत्रों में सहयोग की अपार संभावनाएं हैं।
Such entrepreneurship, such energy, uh, great people, and enormous expecta- expectations uh, for a brighter future uh, for this country. Uh, we had a wonderful time when we visited. Uh, we had terrific hosts. Uh, it's an experience that many Americans have had when they travel here for business, for pleasure, or for yoga. Uh, there's just something easy about the exchange between Americans and Indians. Yet, as I said in a speech uh, just a few weeks back in Washington, it took our two nations decades to realize just how far this friendship could go and just how much we could work together.
इससे पहले अमेरिकी विदेश मंत्री ने कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और इसके बाद उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी मुलाकात की। साथ ही विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात हुई। दोनों नेताओं के बीच हुई बातचीत में व्यापार, ऊर्जा, सुरक्षा, आतंकवाद, एच वन बी वीजा के साथ रक्षा संबंधों पर चर्चा हुई। भारत ने साफ कर दिया है कि अमेरिका के दबाव में भारत रूस के साथ हुई S four hundred missile defence system की डील को रद्द नहीं करेगा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दिल्ली में अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो के साथ साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि भारत राष्ट्रहित में जरूरी सभी फैसलों पर अमल करेगा। हालांकि दोनों देशों ने ऊर्जा सुरक्षा से लेकर व्यापारिक रिश्तों में आई दिक्कतों को बातचीत के जरिए दूर करने का भी भरोसा जताया है। बात करेंगे क्रिकेट वर्ल्ड कप की। आईसीसी विश्व कप में आज टीम इंडिया का मुकाबला वेस्ट इंडीज से होगा। मैच आज दोपहर तीन बजे से मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड मैदान पर होगा। टीम इंडिया ने अब तक इस विश्व कप में चार मैच खेले हैं। एक मैच बारिश के कारण रद्द हो गया था। इस तरह उसके पांच मैच से नौ अंक हैं। दूसरी तरफ वेस्टइंडीज ने जिस तरह से पहले मैच में पाकिस्तान को हराकर शानदार शुरुआत की थी, वो उस लय को कायम नहीं रख पाई। उसके छह मैचों में सिर्फ तीन अंक हैं।
वहीं कल खेले गए मुकाबले में पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को छह विकेट से हरा दिया। दो सौ अड़तीस रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तान को बाबर आजम ने शतक लगाकर जीत दिलाई। उन्होंने इस प्रदर्शन के लिए मैन ऑफ द मैच भी उन्हें चुना गया। बात करेंगे खास शख्सियत की। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता ओजस्वी राष्ट्रवादी साहित्यकार बंकिम चंद्र चैटर्जी की जयंती पर श्रद्धांजलि दी है। उपराष्ट्रपति ने ट्वीट किया कि वंदे मातरम मातृभूमि की स्वतंत्रता का जय घोष था, जिसने जनमानस में आजादी के लिए सर्वस्व समर्पण के भाव का संचार किया। और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। छोटे से ब्रेक के बाद देखिए ब्रेकफास्ट न्यूज। नमस्कार।